आज बहुत से प्रचारकों ने प्रभु यीशु मसीह को चमत्कार करने वाला बाबा बना दिया है। सिर्फ चमत्कार, सिर्फ आशीष, सिर्फ आश्चर्य कर्म, सिर्फ भविष्यवाणी। प्रभु यीशु ने उनके विषय में कहा, ऐसे प्रचारकों के विषय में कहा, मत्ती रचित सुसमाचार सात अध्याय इक्कीस से लेकर तेईस तक, मैं उन्हें नहीं जानता जो मेरे नाम से चमत्कार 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 करते रहते हैं, भविष्यवाणी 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 करते रहते हैं। पापों से पश्चाताप नहीं चाहिए, पापों से मुक्ति छुटकारा नहीं चाहिए। क्या चाहिए? चमत्कार। बिजनेस सफल हो जाए, शादी हो जाए, बच्चा हो जाए, छुटकारा पाए, बस और कुछ नहीं। पापों से मुक्ति नहीं चाहिए। क्या चाहिए? आशीष, छुटकारा, चंगाई। लेकिन प्रभु यीशु मसीह किस लिए आया? उसका सबसे पहला प्रचार क्या था? मन फिराओ, सबसे पहला प्रचार, क्योंकि स्वर्ग का राज्य निकट आ गया है। मन फिराओ, पश्चाताप करो, अपने पापों को छोड़ दो, अपने कुकर्मों को छोड़ दो और प्रभु यीशु पर विश्वास करो। नहीं, चमत्कार चाहिए, आशीष चाहिए। ऐसे प्रचारकों को प्रभु यीशु ने कहा, मैं नहीं जानता ऐसे प्रचारकों को, मैं नहीं जानता। उनके विषय में कहा, हे कुकर्म करने वालों मेरे पास से चले जाओ, मैं नहीं जानता तुम्हें। प्रभु नहीं जानता उन्हें। यदि आप अपने पापों को छोड़ना चाहते हैं, पापों से पश्चाताप करना चाहते हैं, मन फिराइए अपने कुकर्मों से, अपने पापों से, क्योंकि यीशु मसीह स्वर्ग छोड़कर आपके लिए आपके लिए पाप बलि बनने के लिए आया। आपके पाप के लिए पाप बलि हुआ प्रभु यीशु। स्वर्ग छोड़कर चमत्कार लेकर नहीं आया प्रभु यीशु, स्वर्ग छोड़कर चमत्कार लेकर नहीं आया। क्या लेकर आया? आपके पाप के लिए आया, आपके पापों की क्षमा के लिए आया, और कुछ नहीं। क्योंकि पाप ही आपकी समस्या की जड़ है, और कुछ नहीं। लेकिन आपको तो समस्या से छुटकारा चाहिए, पाप से नहीं। पाप से नहीं चाहिए। ध्यान दे, प्रभु यीशु स्वर्ग के सुख को छोड़कर आपके लिए श्रापित हुआ, फिर भी आप श्रापित हैं। आपके बीमारी के लिए उसको कोड़े मारे गए, फिर भी आप बीमार हैं। आपके लिए क्रूस पर श्रापित हुआ, आपके सारे पापों को उसने अपने शरीर पर उठाकर अपने आप को बलिदान कर दिया, फिर भी आप पाप में जीवन जी रहे हैं। क्यों? क्योंकि आपने समर्पण नहीं किया, अपना जीवन प्रभु यीशु के हाथों में नहीं दिया।
आप तो चमत्कार के पीछे भाग रहे हैं। आपको तो प्रभु यीशु मसीह से मतलब नहीं है, अपने स्वार्थ से मतलब है। आप फैसला कर लिए आए, आप यीशु को मानते हैं तो क्यों मानते हैं? अपने स्वार्थ के लिए, समस्या से छुटकारा पाने के लिए। गलत है ये। आज ही सही तरीके से परमेश्वर के वचन को पढ़िए, समझिए यीशु क्यों आया। ऐसे प्रचारकों के पीछे मत भागिए जो चमत्कार और आशीष के लिए आपको भरमाते रहते हैं। ध्यान दीजिए, बाइबल पढ़िए, यीशु क्यों आया। आज जिस तरीके से प्रचारक प्रभु यीशु मसीह को दिखा रहे हैं, प्रभु यीशु मसीह नहीं है वो, प्रभु यीशु मसीह नहीं है वो। प्रभु यीशु मसीह चमत्कार करने वाला बाबा तांत्रिक नहीं है जैसे प्रचारकों ने आज बना के छोड़ दिया है। बाइबल पढ़िए, खुद खुद ढूंढिए प्रभु यीशु मसीह क्यों आया। दूसरों के भरोसे मत रहिए, पढ़िए, जांचिए। जैसे प्रेरितों के समय में चेले जांचते थे, प्रचारकों के वचनों को जांचिए ताकि आप कहीं रह ना जाएं। प्रभु यीशु एकमात्र आपके पापों से उद्धार करने के लिए आया। यीशु का नाम करती है पापों से छुड़ाने वाला, उद्धार करता। अपने पापों को छोड़िए, त्यागिए और यीशु को अपना जीवन दीजिए और परमेश्वर के वचन के अनुसार जीवन बिताइए। प्रभु आपको आशीष देगा, प्रभु आपको आशीष दे।